हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे और मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम ह्यूमन रिप्रोडक्शन पढ़ रहे थे और आज हमें ह्यूमन रिप्रोडक्शन का लेक्चर नंबर फाइव देखना है। देखिए, अगर आपने लेक्चर नंबर फोर नहीं देखा तो आपको इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इसमें जो हम सेल और मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ने वाले हैं वो हमने ऑलरेडी चौथे लेक्चर पर देख लिया है और आज हम देखने वाले हैं आर्तव चक्र, जिसको हम बोलते हैं Menstrual cycle. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को और देखते हैं Menstrual cycle के बारे में। सबसे पहले जैसे Menstrual cycle की बात आती है तो आपको पता है कि एक प्रकार की साइकिल होती है, मतलब इसका एक टाइम पीरियड होता होगा। ये साइकिल 28 दिन में कंप्लीट हो जाती है। कितने दिन में? 28 से 29 डेज में ये पूरी साइकिल एक कंप्लीट हो जाती है। और इस साइकिल को हम बोलते हैं बच्चा लैंगिक चक्र बोलते हैं, जो कि मादा प्राइमेट्स पर ही पाया जाता है, मतलब नर पर ये आर्तव चक्र देखने के लिए नहीं मिलता है। It is clear. अब देखिए जो स्टार्ट कब होता है, ये तो स्टार्ट शुरुआती अवस्था पर ही नहीं हो जाता, जैसे मादा पैदा हुई उसके बाद ये आर्तव चक्र नहीं स्टार्ट होता है। ये स्टार्ट होता है किशोरावस्था, मतलब कि तेरह से चौदह वर्ष की अवस्था पर। तेरह से चौदह वर्ष की अवस्था पर इसकी स्टार्टिंग हो जाती है। और जब इसकी स्टार्टिंग होती है और पहला चक्र आता है बच्चा, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं रजोदर्शन चक्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चा? रजोदर्शन बोलते हैं। और जब इसकी एंडिंग होती है, मतलब एक समय के बाद जब मादा 45 से 50 वर्ष की हो जाती है, तब क्या होता है, ये जो आर्तव चक्र है वो आना समाप्त हो जाता है। तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं रजोनिवृत्ति बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चा? रजोनिवृत्ति बोलते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया भी, इसका जो टाइम पीरियड होता है वो 28 से 29 दिन का होता है। और आज के लेक्चर में हम पूरा 28 से 29 दिन की पूरी साइकिल पढ़ेंगे। मतलब हम पढ़ने वाले हैं एक से लेकर 29 दिन तक के बीच में कौन-कौन सी संरचनाओं में परिवर्तन हुआ, क्या हुआ, पूरी साइकिल कैसे घटित हुई, ये सारी चीजें आज हम इस लेक्चर पर देखने वाले हैं। ठीक है, इससे पहले दो हार्मोन के नाम बता दूं। एक हार्मोन का नाम है प्रोजेस्ट्रॉन, दूसरे हार्मोन का नाम है एस्ट्रोजन। मैं पहले इस बात को क्लियर करना चाहता हूं कि जो मैं हार्मोन यहां पे बताने वाला हूं, ये हार्मोन के बारे में हम आगे चक्र पर देखेंगे कि कहां से ये हार्मोन निकलते हैं और इसका मेन वर्क क्या होता है। अभी के लिए मैं इतना बताना चाहता हूं कि जो ये आर्तव चक्र का कारण होता है वो प्रोजेस्ट्रॉन में कमी होती है। अब प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कहां से निकलता है, इसकी कमी क्यों हुई, ये सारी चीजें हम आगे देखेंगे। तो इसमें मेनली अभी मैं क्या बताना चाह रहा हूं कि जो आर्तव चक्र है उसका कारण क्या है बच्चा, उसका कारण है प्रोजेस्ट्रॉन में कमी। और आर्तव चक्र का नियमन कौन करता है? एस्ट्रोजन। जो आर्तव चक्र पूरा कंप्लीट होता है 28 दिनों में, तो उसका नियमन कौन करता है? तो एस्ट्रोजन हार्मोन एक होता है जो इसका नियमन करता है। अब हम देखने वाले हैं इसकी क्रियाविधि। क्रियाविधि में हम देखेंगे एक से उनतीस दिन के बीच में कौन-कौन सी चीजें हुई और हम कैसे इन चीजों को बांटे। तो देखिए, जैसे मैं क्रियाविधि की बात करता हूं तो सबसे पहली क्रियाविधि को हम क्या कहेंगे? मेंस्ट्रुअल या ब्लीडिंग फेज कहेंगे। मेंस्ट्रुअल व ब्लीडिंग फेज को मैंने लिया है शुरुआती एक से चार दिन, मतलब एक से चार दिन तक ब्लीडिंग होती रहती है। यानी मैं इसके टाइम पीरियड की बात कहूं तो कह सकता हूं कि तीन से चार दिन तक ये ब्लीडिंग वाली फेज चलती रहती है। मतलब इस दौरान क्या होता है, ब्लीडिंग होती है। ठीक है, अब ये ब्लीडिंग क्यों होती है बच्चा? तो इसमें होता क्या है, जब अंडा, जैसे जब अंडा रहता है, ये फैलोपियन नलिका, मैंने आपको फैलोपियन नलिका के बारे में पहले ही बता रखा है। ठीक है, तो ये क्या हुई, ये हुई फैलोपियन नलिका।
इसमें क्या होता है, जब एग जो कि अंडा है जब फैलोपियन नलिकाओं पर आ जाता है, यहाँ पर जब अंडा आ जाता है, इसके बाद अंडे का निषेचन नहीं होता, मतलब जो शुक्राणु है वो अंडे तक नहीं पहुंच पाता है, यानी निषेचन नहीं हो पाता है। और जब निषेचन नहीं होता है तब बच्चा ब्लीडिंग वाली फेज आती है। और ब्लीडिंग वाली फेज आई ही क्यों? क्योंकि जो अंडा था वो फैलोपियन नलिकाओं पर तो पहुंच गया, लेकिन इसके बाद उसका निषेचन नहीं हुआ, इसके कारण जो ब्लीडिंग वाली फेज वो आ जाती है, ठीक है। और ब्लीडिंग वाली फेज आई, इसके पहले ही मैंने आपको बता दिया है कि इसमें प्रोजेस्ट्रॉन का स्तर कम हो जाता है। और जब प्रोजेस्ट्रॉन का स्तर कम होता है तभी ये ब्लीडिंग फेज आती है। Is it clear? अब यहां पर एक चीज और याद रखिएगा, जो ब्लीडिंग वाले फेज में होता क्या है, कौन कौन सी घटनाएं होती हैं। अभी हमने ये देखा कि ब्लीडिंग वाली फेज आई क्यों, आखिर क्यों ब्लीडिंग वाली फेज आई। अब हम देखने वाले हैं कि जो ब्लीडिंग वाली फेज आती है उसके बाद होता क्या क्या है। तो जो गर्भाशय की एंडोमेट्रियम है वो क्या होंगी, नष्ट हो जाएंगी। और जैसे अगर गर्भाशय की एंडोमेट्रियम बच्चा नष्ट हो रही है तो उस पर जितनी भी रुधिर वाहिकाएं होंगी वो भी नष्ट होंगी। और जैसे रुधिर वाहिकाएं नष्ट होंगी बच्चा तो ब्लड निकलना चालू हो जाएगा। इसीलिए हम कहते हैं कि ये क्या है, ब्लीडिंग फेज होती है, मतलब इस पर ब्लीडिंग होती है। It is clear. तो अभी तक आपने क्या देखा, जो अंडा था पूरी तरीके से परिपक्व होकर फैलोपियन नलिकाओं पर पहुंच चुका था, वहां पर उसका निषेचन नहीं हुआ, निषेचन ना होने के कारण ब्लीडिंग फेज आई। और ब्लीडिंग फेज में हुआ क्या, गर्भाशय के एंडोमेट्रियम नष्ट हो चुकी थी और रुधिर वाहिकाएं फट चुकी थी। तो इसके आगे वाली फेज को हम क्या बोलेंगे, इसके आगे वाली फेज को हम बोलेंगे फॉलिक्यूलर फेज। और फॉलिकुलर फेज में क्या होता है बच्चा, ये जो फेज होती है वो पांच से तेरह दिन तक की होती है। आपने एक से चार दिन तक की फेज पढ़ी, जिसको हमने क्या कहा, जिसको हमने ब्लीडिंग फेज कहा या तो Menstrual cycle कहा। अब हम पढ़ने वाले हैं पांच से तेरह दिन तक है ना, उनके बीच की जो फेज होती है उसको हम बोलते हैं फॉलिकुलर फेज। और इसका जो टाइम पीरियड होता है बच्चा वो होता है आठ से नौ दिन। आप अगर पांच से तेरह जोड़ेंगे तो आठ से नौ दिन का टाइम आएगा, मतलब जो इसका टाइम पीरियड है वो आठ से नौ दिन तक का होता है। अच्छा, तो फॉलिकुलर फेज में होता क्या क्या है बच्चा, इसमें जो हाइपोथैलेमस है वो क्या करता है, जीएनआरएच को मैसेज देता है और जीएनआरएच पीयूष अग्र पीयूष ग्रंथि पर वर्क करता है और दो तरीके के हार्मोन को निकालता है, जिसको हम एफएसएच एंड एलएच हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। अब हम पढ़ने वाले हैं कि जो एफएसएच है, जो एलएच हार्मोन है, उसका काम क्या है आर्तव चक्र पर। तो सबसे पहले हम देखेंगे एफएसएच हार्मोन को। तो बच्चा एफएसएच हार्मोन क्या करता है, जो पुटिकाएं थी, जो अभी आप पढ़े थे कि गर्भाशय की एंडोमेट्रियम नष्ट हो चुकी थी, तो ये क्या करता है, फिर से पुटिकाओं का निर्माण करता है। और पुटिकाओं का निर्माण क्या होगा, जैसे पुटिकाओं का निर्माण होगा तो ग्राफियन पुटिकाओं का निर्माण भी होने लगेगा। कुछ ऐसे, ये जो आपको मैं रेड कलर से बना रहा हूं इस डायग्राम में, इस पर क्या होता है, ग्राफियन पुटिकाओं का निर्माण होने लगता है। और जैसे ग्राफियन पुटिकाओं का निर्माण होता है तो जो एक ग्राफियन पुटिकाएं हैं वो थीका इंटरना का निर्माण करती हैं, जो कि आप देख सकते हैं कि जो थीका इंटरना है वो ग्राफियन पुटिकाओं पर ही बना हुआ है। मतलब जैसे ग्राफियन पुटिकाओं का निर्माण होगा तो ग्राफियन पुटिका क्या करेंगे, थीका इंटरना का निर्माण करेंगे। और थीका इंटरना एक प्रकार का हार्मोन निकालता है जिसको हम बोलते हैं बच्चा एस्ट्रोजन हार्मोन। अब हम देखेंगे कि आखिर एस्ट्रोजन हार्मोन इसने निकाला क्यों, तो एस्ट्रोजन हार्मोन का वर्क जो होता है बच्चा, ये फिर से क्या करेगा, एंडोमेट्रियम जो नष्ट हुई थी ना एंडोमेट्रियम का क्या करेगा, पुनः निर्माण करेगा। क्योंकि आपको पता है कि ब्लीडिंग फेज पर एंडोमेट्रियम नष्ट हो चुकी थी, तो क्या करेगा, इसका पुनः निर्माण करेगा और ब्लड सप्लाई को बढ़ा देगा। क्यों इसने ब्लड सप्लाई को बढ़ाया बच्चा? क्योंकि जरूरत थी हमें ब्लड की, क्योंकि ब्लड पहले ही बहुत ज्यादा लॉस हो चुका था, जो कि आपने पढ़ा ब्लीडिंग फेज पर। इसलिए क्या हुआ, ब्लड बढ़ाना जरूरी था। इसने क्या किया, ब्लड की सप्लाई को बढ़ा दिया और एंडोमेट्रियम जो नष्ट हो चुकी थी उनका क्या किया, पुनः निर्माण करने लगा। यह हार्मोन इसीलिए यहां पर इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये पुटिकाओं का क्या करता है, पुटिकाओं के द्वारा निकलता है, जो कि थी, थीका इंटरना इसको निकालती है और एक काम करता है गर्भाशय के एंडोमेट्रियम का पुनर्निर्माण में और सप्लाई बढ़ा देता है किसकी, ब्लड की। इट इज क्लियर, यहां तक की चीजें क्लियर हुई। अब हम आगे देखेंगे, ये स्टेप आपने पढ़ा, दूसरा पढ़ लिया, अब हम तीसरा स्टेप पढ़ने वाले हैं जिसको हम बोलते हैं ओव्यूलेशन। अब यहां पर एक चीज आप ध्यान दीजिएगा, ओव्यूलेशन है वो हो सकता है तेरह, चौदह, पंद्रह, ये जो तीन दिन है ये है किसके, ओव्यूलेशन के। लेकिन हम चौदहवें दिन को मानते हैं कि ज्यादातर चांसेस होते हैं जो ओव्यूलेशन होता है वो चौदहवें दिन होता है, ठीक है। तो इसका जो टाइम पीरियड है, इसका टाइम पीरियड हम लिखने की कोई जरूरत नहीं, मतलब एक ही दिन का टाइम पीरियड रहता है, एक दिन के इधर भी हो सकता है, एक दिन के उधर भी हो सकता है। जो मेन टाइम होता है वो चौदहवां दिन होता है, ठीक है। इस दौरान एक चीज आपको देखने के लिए मिल जाएगी कि जो चौदहवां दिन होता है उस दौरान क्या होता है, जो एलएच और एफएसएच हार्मोन होते हैं ना वो मैक्सिमम पर होते हैं। मतलब मैं यहाँ पर अगर एक डायग्राम द्वारा क्लियर करूं तो ये जो ओव्यूलेशन में क्या होता है, जो चौदहवां दिन होता है, अगर मैं इसको चौदहवां दिन लेके काम करूं, जो एलएच और एफएसएच हार्मोन होंगे वो क्या होंगे, मैक्सिमम स्तर पर होंगे अपने। और अगर ये मैक्सिमम स्तर पर होते हैं बच्चा तो होगा क्या, जो एलएच हार्मोन है ना, एफएसएच हार्मोन तो आपने पढ़ लिया, जो एलएच हार्मोन है वो काम क्या करेगा बच्चा, वो काम करेगा अंडोत्सर्ग का प्रेरण करेगा। अच्छा, अंडोत्सर्ग का प्रेरण कर रहा है, मतलब हम कहेंगे जो ग्राफियन पुटिकाएं हैं, जो ग्राफियन पुटिकाएं हैं अब वो फटेंगी और जो एग है, देखिए अब ध्यान से समझिएगा, यहां पर सपोज दैट ये यहां पर क्या हुआ, एग है, ठीक है, और यहां पर ये क्या है, ग्राफियन पुटिकाएं हैं। यहां पर होगा क्या बच्चा, जो ग्राफियन पुटिकाएं अब फटेंगी और जैसे ग्राफियन पुटिकाएं फटेंगी तो ये जो एग आपको दिख रहा है जो कि फैलोपियन नलिकाओं से ऐसे कुछ करके फैलोपियन नलिकाओं से जुड़ा हुआ है, ये क्या होगा, एग यहां से रिलीज हो जाएगा। और जैसे एग यहां से रिलीज होगा ये वाला एग, तो ये जाकर जाएगा फैलोपियन नलिकाओं की तरफ जाएगा। मतलब टोटल हम कह सकते हैं कि ओव्यूलेशन का मेन काम क्या होता है, जो ग्राफियन पुटिकाएं होती हैं वो फटती हैं और जो एग है वो फैलोपियन नलिकाओं पर स्थानांतरित हो जाता है। It is clear. और यहां पर आप एक चीज देखेंगे, जो ग्राफियन पुटिकाएं फट रही थी ना, कुछ ग्राफियन पुटिकाएं बची होती हैं जो निर्माण करती हैं कार्पस ल्यूटियम का। और कार्पस ल्यूटियम का कलर आप जरूर याद रखिएगा, येलो कलर का होता है। ये येलो कलर एक बार पूछा जा चुका है एग्जाम में, इसीलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है। मतलब अब जो ग्राफियन पुटिकाएं बची हुई थी उससे किसका निर्माण हो गया बच्चा, कार्पस ल्यूटियम का निर्माण हुआ, जो कि येलो कलर का होता है, और यहीं से ये स्टेप कंप्लीट हो जाता है। अब हम पढ़ेंगे आगे और नेक्स्ट स्टेप के बारे में, उसको हम बोलते हैं स्रावी अवस्था। तो अभी तक हमने चौदहवें दिन तक देख लिया, अब हम देखेंगे पंद्रह से अट्ठाईसवें दिन तक के बीच के टाइम पीरियड को हम क्या बोलते हैं बच्चा, उसको हम बोलते हैं स्रावी अवस्था। इसका जो टाइम पीरियड होता है वो चौदह दिन का होता है। अगर आप पंद्रह से अट्ठाईस दिन का तक के बीच का टाइम का पीरियड लेंगे तो चौदह दिन आएगा। It is clear. और स्रावी अवस्था में होता क्या है बच्चा, जो कार्पस ल्यूटियम है जो अभी निर्माण हुआ था, यहां पर आप देख सकते हैं कार्पस ल्यूटियम का निर्माण हो चुका था। जो ये कार्पस ल्यूटियम है, अब ये बच्चा दो तरीके के हार्मोन का स्राव करता है, जो कि मैंने स्टार्टिंग पर आपको बताया था। कौन कौन से हार्मोन? एक हार्मोन का नाम होता है एस्ट्रोजन, दूसरे हार्मोन का हो जा, होता है नाम प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। और यहां पर ना बच्चा प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन मैक्सिमम स्तर पर होता है। और हम देखेंगे प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन के बारे में कुछ बातें, क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हार्मोन है। पहली बात इसकी, जो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन रहता है वो करता क्या है बच्चा? प्रोजेस्ट्रॉन एंडोमेट्रियम को अंतःरोपण व गर्भाशय के लिए तैयार करता है। जो प्रोजेस्ट्रॉन है ना, वो एंडोमेट्रियम जो अभी अब निर्माण हुआ था, आप देखे होंगे ब्लीडिंग अवस्था पर वो फट गई थी, फिर इसके बाद जो आगे वाली अवस्था है जिसको फॉलिकुल जिसको फॉलिकुलर फेज बोलते हैं, उस पर उनका निर्माण हो चुका था। तो अब ये क्या करेगा, जो एंडोमेट्रियम है उनका क्या करेगा, अंतःरोपण करेगा, वह गर्भाशय के लिए उनको तैयार करेगा, मतलब आप गर्भ धारण कर ली, गर्भ धारण करने के लिए उनको पूरी तरीके से तैयार करेगा। अब यहां पर एक चीज आप देखेंगे, अगर ये गर्भ धारण करने के लिए चीजें कर रहा है, गर्भ धारण करने पर वर्क कर रहा है, मतलब इसको हम कहेंगे प्रेगनेंसी हार्मोन। और ये नाम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चा, प्रेगनेंसी हार्मोन किसको कहते हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। प्रेगनेंसी हार्मोन यहां पर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रेगनेंसी हार्मोन को हम कहते हैं प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन, और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का वर्क होता है कि प्रेगनेंसी के लिए पूरी तरीके से क्या, गर्भाशय को तैयार करना। इट इज क्लियर, यहां तक की चीजें क्लियर हुई। अब देखिए हम आगे देखने वाले हैं कुछ नोट जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए जब एक निषेचित नहीं होता है तो क्या होता है, जो कार्पस ल्यूटियम है वो नष्ट हो जाता है। ठीक है, जो अभी कार्पस ल्यूटियम बना हुआ था वो क्या होगा, धीरे धीरे कार्पस ल्यूटियम नष्ट होने लगेगा। और अगर कार्पस ल्यूटियम बच्चा नष्ट हो रहा है, मतलब एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का जो हार्मोन है उनका स्तर नीचे गिरेगा, और जैसे प्रोजेस्ट्रॉन का स्तर नीचे गिरेगा तो ये जो आर्तव चक्र है वो आ जाएगा, मतलब ब्लीडिंग फेज आ जाएगी। इट इज क्लियर. अब आपको समझ में आया होगा कि आखिर आर्तव चक्र का मेन जो ये प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन था कि इसकी कमी के कारण क्यों ही ब्लीडिंग अवस्था आ रही थी। अब आपको यहां से चीजें क्लियर हो रही होंगी। जब एग गया और एग का निषेचन नहीं हुआ तो कार्पस ल्यूटियम नष्ट हो गई, और कार्पस ल्यूटियम के नष्ट होने से एस्ट्रोजन और जो प्रोजेस्ट्रॉन है उनका जो स्तर है वो घटा, और जैसे प्रोजेस्ट्रॉन स्तर घटता है, प्रोजेस्ट्रॉन का स्तर घटता है, वैसे ही क्या होती है, ब्लीडिंग फेज आगे चालू हो जाती हो जाती है। ठीक है, और यहां पर एक चीज देखेंगे, जो आर्तव चक्र है उस पर 40 से 50 एमएल, मतलब 30 से 40 आप ले सकते हैं, 30 से 40 एमएल ब्लड लॉस होता है, जिसमें 70% जो ब्लड रहता है बच्चा वो तो प्योर रहता है, लेकिन 30% ब्लड रहता है इम्प्योर रहता है। यहां पर एक चीज ध्यान देने वाली है कि इस ब्लड में स्कंदन नहीं होता है। और आपसे मेरा ये क्वेश्चन है बच्चा, जिसको भी आए वो कमेंट करके जरूर बताए कि अगर यहां पर ब्लड में स्कंदन नहीं होता तो आखिर कौन सी ऐसी चीज है जो ब्लड पर नहीं पाई जा रही होगी तभी जाके स्कंदन नहीं हो रहा है। इस चीज का क्वेश्चन आप इसका जो आंसर है स्वयं से खोजें और कमेंट पर बताएं, ये आपके लिए एक होमवर्क है। अगर आपने चीजें पढ़ी होंगी, ब्लड वाला पार्ट अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको जरूर पता होगा कि ब्लड पर आखिर इसमें कौन सी ऐसी चीजें जो नहीं पाई जाती जिसके कारण स्कंदन नहीं होता है, मतलब इसका जमाव, जो ब्लड का जमाव है वो नहीं होता है। ठीक है, इट इज क्लियर. अब कुछ इंपॉर्टेंट बात की बात कर लूं, यहां पर थोड़ी सी कुछ कंफ्यूज होने वाली बातें, इसलिए मैंने इनको अलग से लिखा। देखिए ऊजेनेसिस, ऊजेनेसिस हमने अच्छी तरीके से पढ़ा है और इसका एक अलग से लेक्चर भी कवर किया है। ऊजेनेसिस में क्या होता है, बेसिकली किसका निर्माण होता है, अंडाणुओं का निर्माण होता है, ठीक है। तो अंडाशय में अंडाणुओं का निर्माण तो ऊजेनेसिस कहलाता है, अंडाशय में अंडाणुओं का निर्माण तो बच्चा ऊजेनेसिस कहलाता है, लेकिन ओवरी से परिपक्व एग का रिलीज होना ओव्यूलेशन कहलाता है, ठीक है। तो आपको कभी भी ऊजेनेसिस और ओव्यूलेशन में कम, वो मतलब कंफ्यूज नहीं होना है। आई होप ये चीज आपको अच्छी तरीके से क्लियर भी हुई होगी। मतलब हम एक चीज कह सकते हैं कि ऊजेनेसिस के बाद होने वाली प्रक्रिया क्या कहलाती है, ओव्यूलेशन कहलाती है। इट इज क्लियर, यहां पर दोनों टर्म्स में आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। अब देखिए जैसे ओव्यूलेशन होता है तो उसके बाद की प्रक्रियाएं क्या होंगी, जो ओवरी की ग्राफियन पुट्टिका थी, जो ओवरी की ग्राफियन पुट्टिका थी, अब वो अंतःस्रावी ग्रंथि की तरह काम करने लगती हैं। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इट इज क्लियर, अच्छी तरीके से समझ में आया। अब यहां पर कुछ मैं गोल्डन पॉइंट बताने जा रहा हूं। ये एक प्रकार का क्या है, ये एक प्रकार का क्वेश्चन जो कि NEET एग्जाम पर पूछा भी गया है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ये एम्स पर भी आ चुका है, ठीक है। तो देखिए अगर आपसे पूछा जाए, अगर मैं एक Menstrual cycle दे दूं, वैसे तो आपको पता है कि Menstrual cycle जो होती है वो अट्ठाईस से उनतीस दिन तक की होती है और इससे आप सारी चीजें निकाल सकते हैं। अगर मैं पूछूं बच्चा ओव्यूलेशन कब होता है तो आप बोल देंगे अंडोत्सर्ग जो होता है चौदहवें दिन होता है, आप बता सकते हैं। लेकिन अगर मैं इसका टाइम बढ़ा दूं और कुछ भी दे दूं, सपोज दैट मैंने एक्स दे दिया, तो अब मैं पूछूं अगर मैंने एक्स डेज दिया तो ल्यूटियम फेज कब होगी, अंडोत्सर्ग कब होगा, मतलब ओव्यूलेशन कब होगा, पुट्टिकी फेज मतलब फोलिकुलर फेज कब आएगी। अब इसको निकालने का एक सूत्र है जो कि मैं आपको बता रहा हूं। और अंडोत्सर्ग निकालने के लिए आपको क्या कर देना है, एक्स माइनस चौदह कर देना है। और इसी तरह अगर पुट्टिका फेज निकालना है तो पुट्टिका फेज लास्ट के आठ से नौ दिन ही होती है और जैसे जैसे डेज बढ़ेंगे वैसे वैसे हम इनको बढ़ा देंगे। एक एग्जांपल के जरिए मैं आपको अच्छी तरीके से समझा देता हूं। अभी आपको समझ में नहीं आया होगा, लेकिन अब मैं जो एग्जांपल बताने जा रहा हूं उसके जरिए आप बहुत ही अच्छी, अच्छी तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। सपोज दैट मैंने छत्तीस दिन की क्या ले ली, छत्तीस दिन की Menstrual cycle ली। अब मैंने कहा कि अगर मैं आपको छत्तीस दिन की Menstrual cycle दे रहा हूं तो आप ल्यूटियम फेज मुझे बताइए। तो आपको क्या करना है, छत्तीस दिन का चौदहवां दिन जो ले लेना है उसका क्या होगा, चौदहवां दिन कौन सा है, ल्यूटियम फेज होगी। मैं कह दिया कि छत्तीस दिन में एक से चौदह दिन, एक से चौदह दिन, चौदहवें दिन वाला जो दिन होगा उसको हम क्या कहेंगे, ल्यूटियम फेज कहेंगे, ठीक है। चौदह दिन फिक्स है, चौदहवें दिन का फिक्स है, इसका ल्यूटियम फेज होगी, ठीक है। अब आपको अंडोत्सर्ग निकालना है तो आपको क्या कर देना है, डायरेक्ट आपको छत्तीस माइनस कर देना है चौदह, और जितना आपका आएगा वो क्या आ जाएगी, अंडोत्सर्ग का फेज आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको पुट्टिकी फेज निकालना है बच्चा, तो यहां पर एक चीज ध्यान देने वाली बात यह है कि देखिए आपको अट्ठाईस से उनतीस दिन की हमारी क्या होती है, ये नॉर्मल फेज होती है, अट्ठाईस से उनतीस दिन तक की क्या होती है, आर्तव चक्र की नॉर्मल साइकिल होती है, ठीक है। आपको इसमें बहुत ही साधारण सिंपल सी ट्रिक लगानी है, आठ से नौ दिन तक की पुट्टिकी फेज हमें लेनी है और अट्ठाईस दिन, सपोज दैट अगर मैं अट्ठाईस दिन लेके चल रहा हूं तो अट्ठाईस दिन के बाद जितने दिन एक्स्ट्रा हो आठ से नौ दिन में जोड़ देना है। सपोज दैट मैंने छत्तीस लिया है तो ये अट्ठाईस में छत्तीस हमें जोड़ना है कि अट्ठाईस से छत्तीस कितना आगे है, तो अट्ठाईस दो तीस होता है, छह छत्तीस मतलब कि अट्ठाईस से ये आठ आगे, अगर मैं अट्ठाईस में प्लस आठ कर दूं तो टोटल कितना आएगा, छत्तीस आ जाएगा। ठीक है, तो वैसे अगर अट्ठाईस दिन की साइकिल हो रही थी बच्चा तो इसकी फेज में कितना ले रहा था, आठ से नौ दिन ले रहा था। अगर छत्तीस दिन है तो छत्तीस में आठ से नौ दिन आपको और जोड़ देना है, मतलब आठ दिन अगर मैंने लिया तो आठ दिन अगर मैं और जोड़ दूं तो टोटल कितना आ जाएगा, सोलह, मतलब सोलह दिन की पुट्टी की फेज होगी। इस तरह आप पुट्टी की फेज को भी निकाल सकते हैं। एक क्वेश्चन आपके सामने दिख भी रहा होगा, यहाँ पर बत्तीस दिन ली गई है, तो आपको अगर निकालना तो सबसे पहले सिंपल ट्रिक लगानी है, ये कौन से दिन होगी, फिक्स है, इसका चौदह दिन फिक्स है। यहाँ पे आपको क्या कर देना है, यहाँ पे आपको बत्तीस माइनस चौदह कर देना है, जितना आंसर आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। पुटकी फेज में आपको क्या कर देना है, पुटकी फेज वैसे तो आपकी होती है आठ दिन की, ठीक है, आठ से नौ दिन की होती है, लेकिन जितना भी ये अट्ठाईस दिन से एक्स्ट्रा होगा उतने ही अंक आपको जोड़ देने हैं। और बत्तीस अट्ठाईस से कितना एक्स्ट्रा है, चार, अगर बत्तीस में आप चार दो जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा टोटल, अट्ठाईस में अगर आप चार जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, बत्तीस आ जाएगा, मतलब ये चार एक्स्ट्रा है, मतलब आठ में चार आपको जोड़ देना है, टोटल कितना हो जाएगा, आठ चार बारह, मतलब जो पुटकी फेज होगी वो बारहवें दिन, मतलब बारहवें दिन तक की होगी। ठीक है, तो इस तरह आप चीजें निकाल सकते हैं, इस तरह आप क्वेश्चन भी हल कर सकते हैं। और देखिए जो पूरी साइकिल थी फिर से एक बार आप रिवीजन कर लीजिए। एक से तीन दिन तक के फेज को हमने क्या कहा बच्चा, इसको हमने बिल्डिंग फेज कहा। फिर इसके बाद हमने एक से तेरह दिन तक के फेज को हमने पुट्टिकी फेज कहा। क्या, एक से तेरह दिन तक के फेज को हमने क्या कहा, पुट्टिकी फेज कहा। चौदहवें दिन को, चौदहवें दिन या इसके आसपास के फेज को हमने क्या कहा, ओव्यूलेशन कहा। और इसके बाद वाली फेज को हमने स्रावी अवस्था कही। It is clear. ये सारी साइकिल जो थी हमने पढ़ा, अच्छी तरीके से पढ़ा, एक एक हार्मोन पढ़े, सारी चीजें कवर भी की। आई होप ये आपको अच्छा भी लगा होगा और समझ भी आया होगा। अगर बाय the way कोई आपको प्रॉब्लम होती है तो आप डाउट काउंटर में मेरे जाकर क्वेश्चन पूछ सकते हैं या फिर आप कमेंट कर सकते हैं। आई होप ये लेक्चर आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, आपने अच्छी तरीके से समझा होगा। कल हम देखने वाले हैं इसका नेक्स्ट वाला पार्ट। देखिए हम स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं, अच्छी तरीके से पढ़िए, आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा अगर आप शुरुआत से लेक्चर देखते चले आ रहे हैं तो, क्योंकि हम एक एक स्टेप चीजें क्लियर कर रहे हैं और बीच में कभी इधर उधर के स्टेप नहीं ला रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप चीजों को क्लियर करते चल रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर पर। Thank you.